नमस्कार and welcome you to world affairs. मैं prashant dhawan. Now recently supreme court ने यह कहा है कि जो फ्री का मुफ्त का सामान पॉलिटिक्स में बांटा जाता है या फिर वादे किए जाते हैं इसके इलेक्शन से पहले, इसको कंट्रोल करना होगा। ये देश की इकोनॉमी को नेगेटिवली इंपैक्ट कर सकता है। यहाँ पर आप देख पाओगे supreme court says announcement of freebies. Freebies होता है फ्री का सामान, कि बिजली फ्री कर देंगे, फ्री में लैपटॉप देंगे, ऑफ कोर्स ये सब दिया जाता है सरकारी खजाने से। तो Supreme Court ने यहाँ पर यह कहा है कि political parties need to be controlled, के ये जो फ्रीबी बांट रहे हैं इसमें थोड़ा सा अंकुश लगाना चाहिए। और आगे यहाँ पर यह भी ऐड किया कि ये सीरियस इशू है, और बिल्कुल यहाँ पर मैं कहूँगा सीरियस इशू ही है। हमारी कई स्टेट्स हैं, उनका अगर आप टोटल डेट देखोगे तो बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। फॉर एग्जाम्पल तमिलनाडु, जहाँ पर फ्रीबी कल्चर बहुत प्रेवलेंट है। देखो जब नॉर्थ इंडिया में हम बात करते हैं ना फ्रीबी कल्चर की, तो सीधा हमारे माइंड में आता है फ्री की बिजली या फिर फ्री का पानी। मगर साउथ इंडिया में आप अगर देखोगे तो वहाँ पर और टाइप के लोगों को सब्सिडियाँ मिलती है। उसकी वजह से जो टोटल डेट है तमिलनाडु पर ये six lakh fifty nine thousand crore rupees के आसपास पहुंच चुका है। उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र का जो डेट है ये भी छह लाख करोड़ के ऊपर आपको मिलेगा। और इसके कंपैरिजन में मैं आपको ये बता दूं, श्रीलंका पर जो टोटल डेट आज के समय है ये है छह लाख करोड़ रुपए का। हालांकि यहाँ पर मुझको ऐड करना पड़ेगा कि जो श्रीलंका में हुआ है इंडिया में होने के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि केंद्र सरकार काफ़ी स्ट्रांग है। कल को कोई स्टेट प्रॉब्लम में आती भी है तो केंद्र सरकार बचा लेगी, मगर इससे हम ये एज्यूम नहीं कर सकते कि कभी प्रॉब्लम आएगी नहीं। अगर ये जो फ्रीबी कल्चर है बढ़ता गया, पॉलिटिकल पार्टीज को अगर इलेक्शन जीतने का यही रास्ता दिखता है, तो इससे लॉन्ग टर्म में देश की जीडीपी को, इकोनॉमी को काफ़ी ज़्यादा लॉस हो सकता है। अब फॉर एग्जाम्पल पंजाब का केस अगर हम देखें, देखो यहाँ पे जो ये स्टेट्स है ना, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, इनकी ओवरऑल जीडीपी भी काफ़ी बड़ी है, तो ये डेट थोड़ा बहुत झेल भी पाएंगे। मगर पंजाब की जीडीपी उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र जैसी नहीं है, इसलिए डेट टू जीडीपी रेशियो आप अगर देखो, स्टेट की जीडीपी कितनी है उसके हिसाब से उधार कितना है उस पर, तो पंजाब आपको टॉप पे मिलेगा। 53% जो इनकी जीडीपी है उसके इक्विवेलेंट पंजाब पर डेट चढ़ गया है। ये पूरे देश में सबसे ज़्यादा हाईएस्ट है। तो डिस्कस करते हैं इस टॉपिक को इन डेप्थ, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि प्री पैकेज्ड और लेबल्ड फूड आइटम्स पर अब कितना परसेंट जीएसटी लगा करेगा। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन, आठ परसेंट, बारह परसेंट, पाँच परसेंट या फिर सेवन परसेंट। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। अब पहली बात तो मैं यहाँ पर यह बता दूं कि ऐसा नहीं है कि फ्रीबी कल्चर की प्रॉब्लम सिर्फ आपको साउथ एशिया या फिर डेवलपिंग कंट्रीज में मिलेगी। फ्रीबी कल्चर जहाँ पे डेमोक्रेसी है, जहाँ पर पॉलिटिकल पार्टीज हैं, वहाँ पर आपको ऐसे पॉलिटिशियंस दिखेंगे जिनके पास और कुछ ऑफर करने को होता नहीं है गवर्नेंस के रूप में, ना उनमें करिश्मा होता है, मगर उनको ये पता होता है कि अगर मैं फ्री में चीज़ें बांटने का वादा करूंगा ना तो बहुत सारी भीड़ मुझे बैक करेगी। यूएसए में फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं तो एक पॉलिटिशियन है Bernie Sanders. Bernie Sanders USA की स्टेट वर्मोंट से हैं और इन्होंने काफ़ी बार यूएसए का प्रेसिडेंट बनने की कोशिश करी मगर ये बन नहीं पाए। रीज़न मैं आपको बताता हूँ क्या है। इन्होंने ऐसे उल्टे सीधे वादे कर रखे हैं कि जैसे ही मैं पावर में आया सारे जो स्टूडेंट्स हैं यूएसए में, इन पर जो कर्जा है पढ़ाई का, यूनिवर्सिटीज़ का, ये मैं माफ़ करवा दूंगा, अमेरिकन्स को फ्री में हेल्थ केयर दूंगा, लोगों को घर प्रोवाइड करने की उन्होंने बातें करी है। ऐसे ऐसे वादे किए हैं जिससे बताया जाता है कि अमेरिका की जीडीपी पर 30 ट्रिलियन डॉलर का बोझ आ जाएगा। और इसलिए आपने देखा होगा कि काफ़ी बार आर्टिकल भी पब्लिश होते हैं कि अगर बर्नी सैंडर्स यूएसए के प्रेसिडेंट बन गए तो क्या ये यूएस इकोनॉमी को डिस्ट्रॉय कर देंगे। और मैं वैसे आपको ये बता दूं कि अगर यूएसए में वोटर्स इतने ज़्यादा इन्फॉर्म ना होते तो एक बार को बर्नी सैंडर्स प्रेसिडेंट बन जाते, मगर यूएसए में बहुत सारे जो वोटर्स हैं उनको पता है कि ऐसे आदमी को ला करना पावर में एक बार को थोड़ा सा मज़ा तो आएगा, एक दो साल तक के सबके कर्जे माफ़ हो गए, फ्री में चीज़ें मिल रही हैं, मगर लॉन्ग टर्म में जो हाल होगा हमारे देश का वो हम बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। हमारे बच्चे, हमारे जो पोते हैं, उनको हम क्या छोड़ के जाएंगे। तो जो ये थॉट है इसकी वजह से कभी भी बर्नी सैंडर्स पावर में आ नहीं पाए। और अब रिसेंटली जो श्रीलंका में हुआ है ये सब देखकर बर्नी सैंडर्स जैसे जो पॉलिटिशियंस हैं इनकी राजनीति और कमजोर हो गई है, क्योंकि दुनिया भर में अब लोग देख रहे हैं कि फ्री में चीज़ें बांटना लॉन्ग टर्म में बड़ा भारी पड़ता है सरकार को, देश को। और हाल ही में देखा गया कि एक आदमी ने पिटिशन डाली हमारे देश के Supreme Court में, इंडिया के Supreme Court में, और पिटिशन में ये लिखा था कि देखिए जो श्रीलंका में हुआ है बहुत ज़्यादा चिंता वाली बात है, हमारे देश में भी फ्री में चीज़ें बांटी जा रही हैं, इलेक्शन जीतने का सबसे आसान तरीका होता है ये, तो प्लीज़ इस पर अंकुश लगाए, freebies देश को डैमेज कर सकती है। अब इसके रिस्पॉन्स में Supreme Court ने पहले सीधा बात करी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से कि जो इलेक्शन होते हैं वहाँ पे कौन से वादे होंगे, कौन सी भाषा का यूज़ होगा, वो आप लोग देखते हैं। आप यहाँ पर देखो कुछ ये अकाउंटेबिलिटी लेके आओ कि कोई नेता कुछ भी वादा ना कर दे। तो इलेक्शन कमीशन ने Supreme Court का जवाब दिया कि देखिए हम जो प्रॉमिस है ना ये freebies का, इसको बैन तो नहीं करवा सकते, हम किसी पॉलिटिकल पार्टी को ये नहीं कह सकते कि आप फ्री में बिजली पानी ये सब नहीं दोगे, इसका वादा ही आप नहीं कर सकते जनता को, ऐसा सिस्टम इंप्लीमेंट करना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने यहाँ पे बेसिकली कहा कि हमारी जिम्मेदारी नहीं है, आप भारत सरकार से बात करो, अगर भारत सरकार कोई लॉ यहाँ पे ले आती है तो हम कुछ कर पाएंगे। अब Supreme Court ने इलेक्शन कमीशन का आंसर सुन के ये कहा कि भगवान बचाए अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया भी यहाँ पर कुछ कर नहीं सकता। हालांकि मैं ये कहूँगा कि हमारे देश के पीएम ने काफ़ी बार जो ये फ्रीबी कल्चर है इसके बारे में स्टेटमेंट दी है, उन्होंने ये कहा है कि जो रेवड़ी कल्चर है इससे देश की इकोनॉमी को लॉस होगा, मगर इन स्टेटमेंट्स के बियॉन्ड आप अगर देखो तो भारत सरकार ने कुछ अभी एक्शन लिया नहीं है, क्योंकि आप खुद सोच कर देखिए, अगर भारत सरकार कल को कोई कानून पास करने की कोशिश करती है जिसके अंडर रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज वादे नहीं कर पाएंगी कि हम जी फ्री में कुकर बांटेंगे, स्कूटी बांटेंगे, घर बांटेंगे, इलेक्ट्रिसिटी बांटेंगे, पानी बांटेंगे, ये सब वादे अगर मान लीजिए ये पॉलिटिकल पार्टीज नहीं कर पाई तो सीधा ये लोग जाएंगे जनता के पास और ये कहेंगे कि देखो केंद्र सरकार हमको रोक रही है आपकी मदद करने से। तो अभी Supreme Court ने क्या डिसाइड किया है कि काम करो, फाइनेंस कमीशन से बात करो। स्टेट को जो पैसा जाता है ये फाइनेंस कमीशन ही अलॉट करता है ना, तो फाइनेंस कमीशन से बात करो कि किन स्टेट्स को कितना पैसा आप देते हो और उन स्टेट्स में कितना खर्चा होता है freebies पर। क्योंकि देखिए मान लीजिए स्टेट है, वहां पर एक रीजनल पॉलिटिकल पार्टी इस वादे से पावर में आ जाती है कि जी हम बिजली, पानी, हाउस टैक्स वगैरह सब हटा देंगे। तो ये सब वादे ऐसा तो है नहीं कि वो पॉलिटिकल पार्टी अपनी जेब से पूरी करेगी, जो स्टेट गवर्नमेंट के पास पैसा है वही खर्चा जाएगा। तो फाइनेंस कमीशन यहाँ पर ये देखेगा कि कौन सी स्टेट है जो फ्री में सामान बांट रही है, उसके बाद Supreme Court डिसाइड करेगा कि यहाँ पर कितना इनको कंट्रोल करना चाहिए, किस लेवल तक freebies अलाउ करनी चाहिए या फिर अलाउ होनी भी चाहिए या नहीं। क्योंकि श्रीलंका के केस में यही हुआ था, 2019 में नई सरकार आई, इसने ये कहा कि श्रीलंका में जो वैल्यू एडेड टैक्स है, इनके यहाँ जीएसटी अभी आया नहीं है, तो इनके यहाँ अभी भी ये वैल्यू एडेड टैक्स वैट यूज करते हैं ये लोग। तो इन्होंने ये कहा कि वैल्यू एडेड टैक्स में काफी गिरावट कर देंगे। जैसे ही ये टैक्स कम किया, श्रीलंका की इकोनॉमी पर बोझ बढ़ गया और श्रीलंका की इकोनॉमी आज के समय आप देख रहे हैं कोलैप्स कर चुकी है या फिर बिल्कुल कगार पे है। और ऐसा नहीं है कि हमारा देश बिल्कुल इनविंसिबल है। याद होगा आपको 1991 में हमारे देश ने इकोनॉमिक क्राइसिस झेला था। तो अभी के लिए हमारी अर्थव्यवस्था स्ट्रांग है, इसका मतलब ये नहीं है कि हम ढीले पड़ जाएं और कल को ऐसे लोग पावर में आ जाएं जो इस स्ट्रांग अर्थव्यवस्था को बहुत ज़्यादा कमज़ोर बना दे लोगों में मुफ्त की चीज़ें बांटकर। और मैं ये कहूँगा देखिए बहुत अच्छी बात है कि Supreme Court ऑफ इंडिया आज के समय ये टॉपिक डिस्कस कर रहा है, क्योंकि freebies क्या होती हैं, किनको आप कहोगे कि जी ये तो freebies हो रही है, ये अलाउ नहीं करनी चाहिए, क्योंकि हमारे देश में फ्री में अनाज भी बांटा जाता है, फ्री में काफ़ी बार हम गरीबों की हेल्प भी करते हैं, तो क्या उसको भी हम freebies कहेंगे? Freebies का लेवल क्या होगा ये देखना होगा, कहीं ना कहीं इसकी डेफिनेशन बनानी होगी। This is very important. Now वापस आते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ कि how much percent of GST goods and service tax will be levied on pre packaged and labelled food items. तो सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन सी, 5% अब लेवी किया जाएगा टैक्स। यहाँ पर आप देख पाएंगे 5% GST on pre package food items up to 25 KG। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि यूजुअली आप देखोगे unacademy के कोर्सेज पर जो सेल है ये होती है 10% की, मगर 29 तारीख तक, इस महीने की 29 तारीख तक एक 20% की सेल चल रही है। तो कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे आपको मिलेंगे वेरियस एग्जाम्स के लिंक्स, UPSC, SSC, bank, IIT, JEE. Simply यहाँ पे आपको करना है अपने लिंक पर click. For example let's say आप प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर upsc, क्लिक करिए upsc पर और आपके सामने खुल जाएगा ये पेज और यहाँ पर आप परचेज कर पाओगे the course of your choice. सीधा यहाँ पर आपको डिस्काउंट मिलेगा 20% का। The prices will fall a lot. ये जो सेल है एक्सटेंड करी गई है, यहाँ पर आप देख पाओगे ऑफर एक्सटेंडेड, 29 तारीख तक ये सेल चलेगी, उसके बाद ये डिस्काउंट आपको इतना नहीं मिलेगा। So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.